So yes, welcome back to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Indian Bank की तरफ से Recruitment निकल करके आ रही है फॉर 2022। Freshers के लिए भी है, एक्सपीरियंस के लिए भी वैकेंसी निकाली गई है, इंजीनियर्स वालों के लिए भी है, नॉन इंजीनियर्स वालों के लिए भी वैकेंसी है, जहां पर ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। फुल टाइम परमानेंट नौकरी आपकी होने वाली है, सरकारी नौकरी होने वाली है। इन टोटल 312 वैकेंसी निकाली गई है, जहां पर सीटीसी होने वाली है 63,000 रुपीज़ पर मंथ। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले ही बता देता हूं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। बी बी टेक इन मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स या सिविल या केमिकल या टेक्सटाइल या प्रोडक्शन वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, ये Freshers की कैटेगरी। बट अगर आपके पास मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस है, उस केस में कंप्यूटर्स IT वाले भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप फिट होते हो ये क्राइटेरिया में, इंटरेस्टेड हो तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए यार अब डिटेल में बात करते हैं। ये ऑफिशियल पीडीएफ है, Indian Bank की तरफ से निकल करके आ रही है, जहां पर Recruitment ऑफ स्पेशलिस्ट ऑफिसर की वैकेंसी निकाली गई है। आप मानोगे नहीं, सिक्स जीरो सिक्सटी पोजीशंस है, आप पढ़ सकते हो, मैं एक एक करके तो सारा नहीं पढ़ूंगा। 60 पोजीशंस है जहां पर इन टोटल आप चेक कर सकते हो 312 वैकेंसी निकाली गई है। बट आपके मतलब की कौन सी है, यानी Freshers प्लस इंजीनियर्स, ये आपको चेक करना पड़ेगा। 19th Position, yes, assistant manager industrial development officer 150 vacancy, pay scale 1, ये आपके लिए है जहां पर इंजीनियर्स एंड Freshers अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियर्स एंड एक्सपीरियंस आप नीचे देख सकते हो, और भी यहाँ पर पोजीशंस है, IT, IT आपको दिख रहा होगा, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। मैं आगे बताऊंगा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दिक्कत एक चीज़ की है कि एक ही पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। ठीक है, आगे बात करते हैं। यहाँ पर पे स्केल आप देख सकते हो, जो Freshers वालों का पे स्केल था वो पे स्केल 1 का है, जहाँ पर 36,000 बेसिक पे है। तो सर जी आपने इतना ज़्यादा ग्रॉस क्यों बताया? ग्रॉस इसलिए बताया, आप यहाँ पर देख सकते हो 36,000 बेसिक पे प्लस आपको अलाउंसेस मिल जाते हैं, फिर बाद में आपको लर्निंग अलाउंसेस मिल जाते हैं। ग्रॉस सैलरी 58,000 रुपीज़ की है, प्लस आपको यहाँ पर एडिशनल 5,000 का पर्क और बेनिफिट मिल जाता है। तो टोटल आप चेक करोगे तो मिनिमम 63,000 रुपीज़ आपकी ग्रॉस सैलरी बन जाती है। ठीक है जी, अब समझ में आया क्यों। अब आगे बात करते हैं, देखो यहाँ पर लिखा भी गया है D A, C C A, H R A, lease, accommodation, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी गई है। ठीक है जी, आगे लेकर चलता हूँ, बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो नेशनलिटी इंडिया की होनी चाहिए या फिर नेपाल, भूटान, कुछ भी चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, बट जो इंपॉर्टेंट है वो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में अगर बात करें तो सीए वालों के लिए भी वैकेंसी है, ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन वालों के लिए भी वैकेंसी है, बट सब एक्सपीरियंस मांगा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सपीरियंस 3 साल का, 3 साल का, 5 साल का, जो आपके मतलब का है वो मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है। Assistant manager, industrial development officer, minimum age limit 20, maximum 30 years, maximum में भी एज रिलैक्सेशन मिल जाता है for S C, S T, O B C, P W D candidates. और यहाँ पर B B tech in mechanical, electrical, electronics, chemical, textile production, civil वाले अप्लाई कर सकते हैं, Freshers अप्लाई कर सकते हैं, जीरो एक्सपीरियंस मांगा गया है।
सर जी आपने कहा था कि कंप्यूटर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, आईटी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, वो कहाँ पर है आगे बताऊंगा, दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, आप यहाँ पर देख सकते हो ऊपर का 31 से 60 का जो पोजीशन है उसके अंदर 4 साल डिग्री इन कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी चल जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स भी चल जाएगा, टेलीकम्युनिकेशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी। और नीचे भी आप देख सकते हो, नीचे भी मैनेजर आईटी मांगा गया है और यहाँ पर एक्सपीरियंस थोड़ा सा ज़्यादा है, तीन तीन साल का एक्सपीरियंस है, तो अगर आप फिट होते हो आप ज़रूर से अप्लाई करना, ठीक है जी। अब आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं यहाँ पर age limit, upper age limit में रिलैक्सेशन है, ये मैंने स्टार्ट में भी कहा था। अब आगे लेकर चलता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, सिलेक्शन प्रोसेस और बाकी सारी चीज़ें। बहुत बड़ी सी पीडीएफ है, इसलिए जो भी हाईलाइट करने वाली चीज़ें थी मैंने कर ली है और आपको बताने वाला हूँ। सिलेक्शन प्रोसेस दो चीज़ें हैं, अगर बहुत सारे कैंडिडेट्स अप्लाई कर रहे हैं तो फिर रिटन टेस्ट होगा, अगर नहीं कर रहे हैं तो सीधा इंटरव्यू से सिलेक्शन हो जाएगा। अब अगर रिटन टेस्ट होगा तो फिर कैसे होगा? रिटन टेस्ट 100 मार्क का होगा, आप देख सकते हो, तीन पार्ट में बटा हुआ है। पहला आपका प्रोफेशनल नॉलेज होगा, सेकंड आपका इंग्लिश लैंग्वेज होगा और थर्ड जनरल अवेयरनेस होगा। दो घंटे का पेपर है, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल होने वाली है, सेंटर ऑल ओवर इंडिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। एप्लीकेशन फीस येस होने वाली है और, अ, रिटन टेस्ट के बाद क्या वापस इंटरव्यू कंडक्ट किया जाएगा? बिल्कुल किया जाएगा, ठीक है। तो मैंने कहा था दो ही पार्ट है, आइदर कम स्टूडेंट है सीधा इंटरव्यू, ज़्यादा स्टूडेंट है रिटन टेस्ट, थोड़ा सा कटिंग करेंगे फिर बाद में इंटरव्यू लेंगे और आपको नौकरी मिलने वाली है। यह बताया गया है रिटन टेस्ट और इंटरव्यू का वेटेज कैसा होने वाला है, एटी इज टू ट्वेंटी का होने वाला है। चलिए आगे लेकर चलता हूँ। आज थोड़ी सी आवाज़ बैठ गई है <laughs> तो थोड़ा सा सहन कर लेना, ठीक है जी। हाउ टू अप्लाई के लिए यहाँ पर बताया गया है ऑनलाइन अप्लाई करना है, कोई भी ऑफलाइन तरीका नहीं होने वाला है और मैं लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें तो 175 ये आपका S C S T P W D का होने वाला है और अदर्स वालों के लिए 850 इंक्लूसिव जी एस टी है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बट हाँ, एप्लीकेशन फीस थोड़ी ज़्यादा है, ये आप कह सकते हो for general, but special categories वालों के लिए ठीक है। देखो ये रहा वेबसाइट जहाँ पर आपको जाना है, फिर रिक्रूटमेंट ऑफ स्पेशलिस्ट ऑफिसर 2022 पर क्लिक करना है और आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मैं इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये, ये मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एप्लीकेशन प्रोसेस बिल्कुल ठीक और सटीक तरीके से पढ़ना, क्योंकि चेंजेस अलाउड नहीं है, कुछ भी गड़बड़ हो जाएगा तो लास्ट में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट कर देंगे, ये कहा गया है पीडीएफ में, ठीक है। तो आप देख सकते हो ऑनलाइन एप्लीकेशन ये आपको करना है और फीस भी ऑनलाइन मोड में ही पे करनी है। एंड दैट्स इट. मुझे लगता है बाकी और कुछ, अ, दिक्कत नहीं होना चाहिए। सेंटर मैंने बता दिया था ऑल ओवर इंडिया है। रे-, हाँ, इंटरव्यू के लिए आपको चेन्नई जाना पड़ेगा और चेन्नई में जहाँ पर भी सेंटर है वहाँ पर जाना पड़ेगा। अब आप कह रहे हो सर जी ऑल ओवर इंडिया जो सेंटर है वो ज़रा सा एक बार हमको बता दो, वहाँ बता देता हूँ, थोड़ा सा स्क्रोल करने दो, नीचे ही है, यहाँ पर ये रहा, देखो आप देख सकते हो बहुत सारे स्टेट्स में इनके सेंटर्स हैं, आप बिल्कुल से निश्चिंत हो करके आप यहाँ पर एग्जामिनेशन लिख सकते हो। अच्छा, यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है जब एप्लीकेशन भर रहे हो उसके बारे में भी बताया गया है। And that's it for today. और बाकी थोड़ी सी ऊपर और जानकारी दी गई है, डॉक्यूमेंट्स कैसे भरना है, एप्लीकेशन कैसे भरना है, क्या साइज़ होनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें नीडेड है, ठीक है, ये सारी चीज़ यहाँ पर बताई गई है, तो आप ज़रूर से पढ़ लेना अप्लाई करते वक्त। And yes, that's it for today. Video छोटा रखना चाहता हूँ, नहीं तो बहुत ही बड़ा हो जाता है वीडियो। अगर, और अगर वीडियो पसंद आती है ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसे ही ऑथेंटिक Job Updates के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, up till then take care, bye bye for now, see ya, चलो।